नमस्कार सबय जानामा आजा हामी साजी रोबोट को प्रयवगरी अक्वाबोट बनावना जादे छाओ एशको लागी हामीलाई एवटा साजीलोबोट, एवटा DC मोटर, RF360 मोडल, एवटा सर्वो मोटर, एवटा Bluetooth मोडियूल, चार ओडा बैटप्रीज, दुइटा बैटरी होल्डर, एवटा स्वीच, वायर्स रा सन्बोट चाहेंचा पहिला सबय जानाले सन्बोट लिन होस, रद धीएको मेजरमेन अनुशार सन्बोट माँ इसकेल प्रयोग बरी लाइन तान होस तेश पची उक्तो सन्बोट लाई वीडियो माँ देखाए जस्ते गरी पेपर कटर ले काटन होस अब हम्रो 29 सेंटिमेटर बाई 7 सेंटिमेटर को द्री ओटा लियाउट माँ वीडियो माँ देखाए सरी प्वेंटेट से बनाउन होस तेश पची हम्रो सन्बोट रेडि भयो लाँ अब ग्लूगन को साहाए ताले एसलाई अटाज गरोँ भई हमीले ग्लूगन को साट्टा सुपर ग्लूप पनी प्रयोगर्ना सक्षाऊं अब सबाई लियाउट लाई वीडियो माँ देखाए सरी टास्तेई जानों कला कुने कुने ठाउमा हामी लाई सन्बोट बेंट गर्ना एज हरुमा क्रप पनी गर्नों परशा अब हामी प्रोपेलर डिजाइन गर्ना जादे छाओ एसको लागी मैले बदाम जुशको क्यान यूज गरे खशु एसलाई ध्यान पूर्व काटनो हला क्यान लाई कमपास को हेल्प ले सरकल काटनो होस रा द्वी ओटा परपेंडिकुलर डायमिटर खिसनो होस अनी तेसलाई बाइर बाटा थोरे-THोरे काटनो होस अनी प्रोपेलर को द्वी ओटा लीफ माथरा राखनो भला एसलाई ध्यान पूर्व काटनो हला अब येटा टिक्नोटी पेन को रिफिल लिना होस रदीसी मोटर को टुक्प ततायरा रिफिल जोडना होस और को इन्ड मा तेही प्रोपेलर लाई येटा सानो इस्क्रू प्रयोगरी टाइट गरना होस अब हम्रोपेलर रेरी भयो अब डिसी मोटर लाई येटा बैटरी होल्डर र येटा स्वीच प्रयोगरी जोडना होला र तेसलाई बोट को तलपटी भाग मा 20-45 दिग्री सम्मको एंगल बनाई बोट मा जोडना होला यहाँ वाटर पूफिंग को लागी मैले येटा 5 सेंटीमीटर को जूस को इस्ट्र यूज़ गरेको छू अब सर्वो मोटर लीनो होस र येटा जियाई वायर भीडियों मा देखाई जासरी अटैस गर्न होस र तेसलाई हम्रोब बोट को पचाडी पटी को भाग मा जोडना होला हम्रोब बोट लाई डिरेक्शन प्रवाइड गरना राडर चाहिन छा तेस का लागी 14 बाई 7 सेंटीमीटर को राडर काटन होस र तेसलाई भीडियों मा देखाई शरी टेल बनाई काटन होस टेल को भाग पटी सार्प एज बनाऊन होस तेस पची एज लाई टेल पटी सरबोमा बसनेगरिक ब्लू गन ले 28 गरना होला भीत्र पटी योटा सानो सनबोट को टुक्रा राखी हम्रो सजीलो बट राक्ने ठाउं बनाऊन होस र सजीलो बट राक्न होस अब हामी M Block माँ AquaBot को कोड बनाऊना जा देशों सवय बंदा पएला हामी When Sajilobot Starts बने ब्लॉक लिन्चाँ तेस पची Variables Palette माँ गई Makeup Variable माँ क्लिक करचाँ इसमा हामी Value बने Variable क्रियेट करचाँ र यहां आएको कोड हरु मते Set Value to 0 बने कोड ड्राग गरचाँ Coms Palette बाटा अब हामी Set Pot Rate to 9600 बने कोड लिन्चाँ यो कोड हामी Bluetooth को माध्यम बाटा सजीलो बट लाए कमांद दिनको लागी यूज गरचाँ अब हामी Motors मा गई Move Server Pin at 6 to 180 degrees बने कोड लिन्चाँ र सर्बो को एंगल लाए 105 degrees मा Set गर दिन्चाँ इसले हामर प्रोपेलर को साफ लाए सिधा बनाई दिन्चाँ तेसपचे हामी Controls Palette मा गई Forever Block लिन्चाँ Forever Block बित्रा हामी If Then Block बनी हाल दिन्चाँ If Then Block को कंडिशन मा Bluetooth डेटा आई रहेको सकी छाइना बनने चेक गर नगो लागे हामी इस सिरियल अवेलेबल बनने कोड बनी हाल दिन्चाँ If Then Block बित्रा हामी Set Value बनने कोड हाल दिन्चाँ र तेसलाई Rich Serial मा Set गर दिन्चाँ अबा operators मा गई इकोल्स टू Block दिन्चाँ र इफटेन कोड को कंडिशन मा हाल दिन्चाँ इकोल्स टू Block को योडा सायड मा बैल्यू वेरेवल हाल दिन्चाँ र औरको सायड मा 85 बैल्यू हाल दिन्चाँ If Then Block को स्टेटमेंट मा मोटर्स पैलेट मा रहेको मुव सर्व कोड हाल दिन्छाँ रा एंगल लाई 105 डिग्रीज मा सेट गर दिन्छाँ अबा हामिले हमरो मोबाईल मा रहेको कंट्रोलर मा अप एरो थीचे ववने सर्व ले प्रोपेलर साफ लाई स्ट्रेट बनाई दिन्छा अरको इफ देन ब्लोक मा वैल्यो इकोल्स टू 82 बनाऊ छाँ रा बोट लाई राइट मा स्ट्रेट गर नगो लागी सर्व को अगल 65 डिग्रीज मा सेट गर छाँ अन्तिमको इफ देन ब्लोक मा वैल्यो इकोल्स टू 76 बनाऊ छाँ रा बोट लाई लेश मा स्ट्रेट गर नगो लागी सर्व को अंगल 145 डिग्रीज मा सेट कर साँ अर एक अल्भाच न नम्मर पो आपनो-ापनो ASCII code हरुँचान जश्तेए капिटल-e को ASCII code 65 बनाचा र स्मॉल A को ASCII code 97 हुचा आमर केस माई 85 कापिटल-E को ASCII code हो 82 कापिटल-R को ASCII code हो र frozen 76 कापिटाल-L को ASCII code हो मोबाइल को कॉंट्रोलर लाइब बने यही अल्फाबेट हरु बाटा है मिं कॉन्फिगर गर सुंग एस साजीलो बाट रा सर्बो को कनेक्शन तला दिये को सर्किट कनेक्शन जसरी गर्ण होला वीडियो मौन परे मां लाइक शेर रा कॉमेंट गर्ण होला रा इसने वीडियो हर का लागी हमना चैनल बियांड आपोजी लाइब सब्स्राइब गर्ण होला